मंदिरों और मठों के भीतर केबल प्रसिद नहीं पुरातन भी है स्री जगन्नात मंदिर के दखिनपुर बुदिसा में स्वर्गद्वर जाने की रस्ते में बालिसाई के मुख्य रस्ते में ही ये मठ अवस्ति थे स्री चैतन्य देव ओडिसा आने के बाद पूरी के इस मठ में अठरा सालों तक इसी जगे में रह रहे थे स्री चैतन्य अथवा गौरांग महाप्रभु के नामानुसार इस मत का नाम गौर गंभिरा भी है स्री राधाकंत मत गौडियो बैश्नोबों का प्रमुक धर्म पिठे राधाकंत मत की उत्पती के विशे में कथा है गजबती प्रतापरुद्र देव के सासन के समय में उनकी राजगुरु कासि मिश्र गजबती महाराजा जी से ये स्थ्यान को प्राप्त किये थे और यहीं पर बसबास कर रहे थे स्री जगर्नाथ महाप्रभु के दर्शन के लिए सन्या सी स्री चैतन्या 1509 क्रिस्टाब्द में स्रिखेत राय थे चैतन्या महाप्रभु जब स्री खेतर आय तो अठन्यला के उपर निलचक्र जी का दर्शन किये और निलचक्र में उनको राधा क्रिष्णी की मिलित रूप का दर्शन हुआ और जब मंदिर के अंदर गए गरुरस्तम के पीछे से महाप्रभु स्री जगर्नाजी का दर्शन किये स्री जगर्नाजी का अपोर्भु सुन्दर रूप को देखके वही पे मुर्चित हो गए तब पंडित सार्बोभु में भटाचार्य जी चैतन्य महाप्रभु को लेकर अपने भवन में चले गए जहांपे वो साथ दिन थे रहे और उन दोनों के बीच में बेदान्द को लेके बहुत तर्क हुआ जिसमें पंडित सार्बोभु में भटाचार्य जी हार गए और चैतन्य महाप्रभु से आग्रह प्रकास किये अपने स्वरूप में आने के लिए तब ही जाकर चैतन्य महाप्रभु अपने सड़भूज रूप का दर्सन दिये थे आज भी वो गंगा मता मठ पूरी में स्थी थे आप जब स्रिखेत राएंगे तो गंगा मता मठ में सड़भूज रूपी को रांग का दर्सन कर सकते हैं वहाँ पे साथ दिन ठेरने के बाद कासी मिस्रजी का घर में आके राधाकांत मुर्ती के दर्सन किये और यहीं पे उनकी अनुरोद को रत्ते हुए चैतन्य महाप्रभू 18 साल तक रुप गए यहीं पे रहने लगे चैतन्य महाप्रभू इसी स्थान पे अपनी 18 सालों का सारी लीला प्रकट किये थे चैतन्य महाप्रभू की अन्य नाम गोरांग के नाम अनुसार ये जगा का नाम रखा गया गोरो गंभिरा आज भी आप देख सकते हैं महाप्रभू जी की कमंडलू उनकी पादुका और मा का दिया हुआ रजाई यहाँ पे सुरक्षित आवस्ता में है आप जब इस रिखेतर आएंगे तो इन सारे चीजों का यहीं पे दर्सन कर सकते हैं और महाप्रभू की गंभिरा का दर्सन का लाग उठा सकते हैं हम सब ही अभी अखंड दिये का दर्सन कर रहे हैं आप सब जानके चक्कित होंगे यह अखंड दिया आज से 545 साल से यहीं पे ऐसा ही जल रहा है यह इस मट का महत्मिय है नाम और संकिर्तन के प्रबर्टक महाप्रभु स्री चैतन्या जब से स्री खेतर आये तब से अभीरत यह नाम यहीं पे चल रहा है आप देख रहे है अभी यहाँ पे बाबा बेट के नाम ले रहे है यह आज की परमपरा नहीं यह सालों की परमपरा है जो यह चब्विस खंटा यहाँ पे बेट के महाप्रभु की श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभुनित्यानन्द हरेकृष्ण हरे राम स्री रादे गोबिन्द का नाम करते आरे शंत स्मभाबमाने करुन चांदी जेत्व reindeer मौहाप्रभ असी तेलेये प्रिरी पत्तो मेथ रा theology जेत्वी जगैनात देख़ा डेकेरि शेत लेलाय मूर्ची तेले सार्भवा मानेकृ घरको नियासतम तापर मौहाप्रभ शेटी सार्भवा माने देखे दिले शेटा हाला पत्थम सड़भुजरूप ता आपर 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 दर्सन करले शेटा हाला माध हुईलो ता जो दासी तांके जत्ते वड़े चोट्टो हरी दास्टूंको भिज्या देज्च महाप्रवुणको पाइं तांको माध गोड़ो देशरू बास्ना तेलो थंडा तेलो आणि थिले महाप्रव उन्कर सुभ विळ अधर भाण rethink को महाप्रव उन्कर अधर इत्टल्यक्यकें आहीग नाति महाप्रु रथो जात्रा आगरे गुंडी चा मार्जना करुजुन्दी तापर जुँ आपनों दिखु दिले फट्रा सेटा हैला आमा हरिदास्थाको नूंकु जत्तले जबनमाने बांधिगिरी ने जाइतिले राजाबाखरे से फट्रा दिखे दिले राजकुरु कासिमिस्र एकनास्टिक ब्राम्हन थे और चैतन्य महाप्रभु के प्रभाब से प्रभावित होकर उनकी घर उनकी ये स्थान को उनको प्रदान कर दिये गजबती पूर्शोत्तम देब के कांची अभिजान की समय में कांची से वो एक गणपती और राधाकंत मूर्थी को लाकर स्री मंदिर में स्थापित किये थे लेकिन आश्चरिय की विषय ये है प्रसाध होने से पहले राधाकंत मूर्थी मंदिर की सारी द्रभ्यों को सबसे पहले ग्रहन करते थे तो जब इस बारे में राजाजी को पता चला वो बड़े चिंतित हो गए और अपने राजगुरु कासिमिस्रजी से परामर्श किये कासिमिस्रजी उन्हें सला दिये और राधाकंत मूर्थी को लाकर अपने घर में स्थापित कर दिये तबी से राधाकंत मूर्थी यहीं पहे उनकी सारी पुजार्चना सारी बिधिया यहीं पहो रहा है और उनकी नामनुसार इस मट का नाम रखा गया राधाकंत मट कासिमिस्रजी यहीं पहा लें पहे उनकी भल्लाबश ठनकी से राध Gilbert भलंगsung необходимо का यहीं उनकी सारी यहीं पहे लिनकी सारी से राधा कंत मूर्चना राधार बिधित कर दिर दृट unfamiliar प्रत्तव किसर राजांग अम्मालुरू प्रत्तव किसर राजांग अम्मालुरू तरिया राजांग अम्मालुरू किसर रुट्वार अम्माल्भ्रे sounds म॰ाधोन निरtsåिी अम्मालुरू आए ऴुट्वारी रहे साम्मुरू म॰ाधोन श μεंहा। दोगतिरा रससी मा, जहा को महाप्रभू जानी पारना दी, कली जुवेर अवतार हैंगेले, गवर अवतार हैंगे आईले, से राधा, से प्रेमा, से भगतु, जगनात्य जहा को निद्धा सोवने, बड़ा सेंगार बेसो के बला राधा बार, खाली बला राधार महिमा, भग हमाँ जगनाती जगनात्य जहा हमाया जोकप हरो भगत यहां जहां से भी बला आको चाली जानी जहांगेली, जहांगेंडा। करिज दूर करिज़ बिलिकर्ट जारी पागासुब प्रखण माश्रे थिर्ट नम हपपर हमारे इछ अगमाना उफ्टब हारे हैं भरो ठबाल से अठरी नाला प्खेरा जे पहँची जहाली समर्र अशानमास में में रग्हों जहांसी है। जहिसा खाय खाय, जब को उठके जाय, जढ़ाताम पखेरे जहांसी है। जहाली समर्र पनने दीन का मोई रिदीन का मिल्याना हुई तैट मेरे लगवी लगऑंज में के साने भी पास अकली ऱी एंट works माँची शचिछित अर्ट अर्ट सब्सक्रेक अर्ट सब्सक्राऊ ज्याट कोख बना क्या लाओ से लगठ नमार Food आप सब्सक्राइब gonna voice езде लगवरा दें क्या क्या सब्सक्रें आज हम राधाकांत मठ में आये थे मठ की सारी रिती निती कितन की परमपरा और राधाकंत मूर्ती की पूरा पुजार्चना के बारे में हमने बात की आपके लिए हम ये भेट लेके आए आप जब भी पूरी आएंगे यहाँ पे आएए और इसमट का पवित्रता का उपलब्दी कीजिए यहाँ का दर्सन कीजिए राधाकंत मुर्ती एक ऐसी मुर्ती है जगरनात मंदिर में आप जैसे देखते हैं इतने प्रकारों का भोग लगता है ठीक उसी प्रकार ये खाने की सौकिन है इसलिए उसी प्रकार का भोग यहाँ पे भी लगता है यहाँ पे भी उसी प्रकार का पुजार्चना होता है तो ये राधाकंद मट का परंपरा है आप पवित्रपुरी गर्व हमारी ये गर्व तभी होगा जब आप लोग इस गर्व को महसूस करेंगे तो यहाँ पे आईए इस मट का दर्शन कीजिए गंभिरा का दर्शन कीजिए और हमारी कोशिस हमारी चेस्टा को सफल कीजिए आज के लिए इतना ही फिर आपके सामने बहुत जल्द उपस्तित होंगे और एक नयाब इसे बस्तू को लेकर तब तक के लिए खुसी में रहिए प्रभुजी का नाम स्रवन कीजिए किर्टन कीजिए और नमन कीजिए और हमारे चैनल को लाइक, सेयर और सब्सक्राइब कीज जै जगर्नाद